तो हेलो गाइज वेलकम बैक तो अनदर वीडियो और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आरा थे कि बीटल बैटल के वन एंड डे टू के इवेंट्स कैसे इजी लिए कम्प्लीट कर सकते हो बट पहले इफेंड में थोड़ा सा समझा देता हूँ कैसे अटाक करना है कैसे एनिमी इसके अटाक को ब्लॉक करना है तो आपको तीन बटन मिलेंगे लेट अन राइट साइड नीचे दो बटन होंगे वो राइट साइड वाला आगे जाने के लिए होगा और लेफट साइड वाला पीछे जाने के लिए और राइट साइड वाला बटन enemy पर attack करने के लिए भी use होगा वो बटन होल्ड करके आप enemy पर attack कर सकते हो हाँ तो वो बटन होल्ड करने से आपका beetle charge होगा अब यह charging distance अगर exact जिस distance पर opponent होगा आपका उसी distance पे आप छलांग मारके अपने बीटल से attack करवाओगे तो damage ज्यादा आएगा बढ़ अगर ये overcharge कर दोगे तो फिर damage कम आएगा जैसे कि ये देख सकते हो fully charged है पूरा complete तो ये जो distance jump करेगा वो होगा 2 tiles का ये 1 tile एक दूसरा tile अगर इसे half charge करते हो तो फिर ये एक tile तक जाएगा one fourth charge करते हो तो फिर half tile तक जाएगा और three fourth charge करते हो तो फिर ये one and half tile तक कूदेगा तो आपको देखना है कि आपका enemy कितने tiles दूर है आप से और उस हिसाब से आपको अपना beetle charge करके same distance पे attack कराना है तो इससे damage ज्यादा आएगा enemy पे अब ऐसा raid floor पर अगर दिखता है आपको तो आपका enemy आप पर attack करने के लिए ready हो रहा है आप enemy को dodge करने के लिए पीछे जा सकते हो ये ready रहे से बाहर तो आप hit नहीं हो गये या फिर आप enemy के attack करने से पहले enemy पे attack कर सकते हो तो enemy आपका पीछे हो जाएगा मतलब enemy पे damage आएगा और वो आप पे attack नहीं कर पाएगा और यहाँ stamina बार दिखाया जा रहा है आप जब charge करोगे attack तब आपका stamina consume होगा अब attack block करोगे तो भी stamina consume होगा हाँ और तीसरा button मिलेगा आपको left side थोड़ा उपर left side वाले button के थोड़ा उपर यह button से आप enemies के attack block कर सकते हो यह ball अगर enemy फेकेगा तो यह ball को भी आप block कर सकते हो अगर ऐसा laser type attack करेगा enemy तो उसे भी आप block कर सकते हो बट एक और attack होता है थंडर स्ट्राइक टाइप जो आपको दिखेगा आपके बीटेल के नीचे एक round circle करके आएगा थोड़ी देर बाद एक थंडर स्ट्राइक गिरेगा उससे बचने के लिए यह block attack आप नहीं कर सकते है उससे बचने के लिए simply आगे चले जाईए वह range से या फिर पीचे तो event rule explain हो गए अब मैं day one and day two दोनों complete करके देखाता हूँ day one भी कर देता हूँ जो कि मैं complete कर चुका हूँ कल लाइप पर अगर अपमें से किसी का रहे गया है तो फिर यह video देखके आप easily clear कर पाऊँगे तो मैं day one भी clear करके देखाता हूँ कि मैं आपको आपको यह फ्रेंडली स्पार करने की जुरुवत नहीं सीधा फोकस स्टार्ट कीजिए तो फिर यह फाइनल वाला अनलॉक हो जाएगा तो यह दोनों से ही complete हो जाएगा event यह वाला पहला वाला स्टार्ट करने की जुरुवत नहीं देवान का मैं थर्ड पार्ट से सीधा स्टार्ट करता हूँ और देटू में दो करके निखाऊंगा तो यह एक टाइल के डिस्टेंस पर है ओके थोड़ा गल्ती हो गया यह थंडर स्ट्राइक से डॉज करना बढ़ेगा थंडर स्ट्राइक पर हिट नहीं गर सकते ब्लॉक यह था एक टाइल के डिस्टेंस पर मैंने एक्जाक्ट जंप किया तो ज्यादा डैमेज पड़ा इस पर यह मैंने ओफर चार्ज कर दिया यह एक्जाक्ट चार्ज गया तो ज्यादा डैमेज पड़ा यह ओफर चार्ज कर दिया डैमेज कम आएगा इस पर ओफर चार्ज कर करते हो तो फिर डैमेज ज्यादा आएगा तो बस ऐसे एजिली क्लियर कर सकते हो कि वो टाइल्स डिस्टेंस देखे आपको समझना है कि कितना चार्ज करना है तब डेट टू स्टार्ट करते है कि अटार्ण गैघंर को साध्य की तो यह वाला एंगी आइभाव बाला आटाक कर सकता है जिसे ब्लोक कर सकते हो तो जैसे का मैंने बुला पहला पहला स्टार्ट करनी किवगस देंस won't start करो तीसरी कर लगो चाहिए सपरियरब उर्पना क्लियर जाएगा और फिर अफर्ट स्टेज क्लियर कर सकते हो एकाल और के डिस्टेंस पर य थी कि दूल ऐसे कि चला गया एक्जाँक्त ंख कि कि zou आ как यह वाला ब्लॉक कर सकते हो और क्लियर जैसे कि मैंने वोला था सेकंड लेवल क्लियर करोगे तो दो लेवल एक साथ क्लियर हो जाएंगे और अब तो सीधा थर्डवाला स्टार्ट कर सकते हो तो स्टार्ट कर सकते हो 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 झाल और क्लियर और ऐसे बहुत ईजीली आप आज का चैलेंज भी कंपलेट कर सकते हो अगर चैनल पे नाए हो तो चैनल को सब्स्राइब करना भी मत बूलना मिलता अगले वीडियो में अंतिल देन टेक कैर सियो आल बबाई